Good morning students, now Hindi. तो Hindi में बेटा हम नाइन चैप्टर स्वच्छ रहेंगे स्वस्थ रहेंगे रीड कर रहे थे। हाफ लेटर हम हाफ लेसन हम ऑलरेडी रीड कर चुके हैं। तो नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है बेटा, हमें खाने से पहले अच्छी तरह से हाथ धोने चाहिए और एक बात कि हमें जंक फूड अधिक नहीं खाना चाहिए। तो उसके बाद अमान कहता है, मैम मेरी मम्मी ने एक कविता भी बनाई है, साफ रखेंगे घर हम हाथ, अच्छी सेहत होगी साथ, जंक फूड ना खाएं हम, अच्छी सेहत पाएं हम। तो अध्यापिका कहती है, अमान आपकी मम्मी ने बहुत सुंदर कविता बनाई है, अगर हमारा हाथ साफ रहेंगे तो हमारा पेट भी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि पेट में कीटाणु गंदे हाथों से खाना खाने से ही तो जाते हैं। इसके अलावा आप सभी अच्छी तरह से जानते हो कि हमें कब कब हाथ धोने चाहिए। सभी बच्चे हंसते हुए, जी मैम। प्यारे बच्चों, आ क्या आप इन सब बातों का पालन करेंगे? जी मैम। शाबाश बच्चों। आइए अब अमान की मम्मी की सुंदर कविता सभी गाते हैं। साफ रखेंगे घर हम हाथ, अच्छी सेहत होगी साथ। ए, सभी बच्चे साथ रखे, साफ रखेंगे घर हम हाथ, अच्छी सेहत होगी साथ, जंक फूड ना खाएं हम, अच्छी सेहत पाएं हम, जंक फूड ना खाएं हम, अच्छी सेहत पाएं हम। तो ये बेटा बड़ा इंटरेस्टिंग और शिक्षाप्रद हमारा चैप्टर था जो हम कर चुके हैं। उसके बाद है बेटा ये मुख से कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं। तो ये देखो, सबसे पहले किसकी तबीयत खराब हो गई थी? नवल की। नवल को बस की खिड़की से खाना फेंकते हुए किसने देखा था? स्वप्निल ने। उसके बाद जंक नवल अक्सर टिफ़िन में क्या लाता था? जंक फूड। वैसे तो वो बर्गर, पिज़्ज़ा, हॉट डॉग वगैरह लाता था, बट वो सारी चीज़ों को हम जंक फूड ही कहेंगे। सफाई पर सुंदर कविता किसने लिखी? अमान की मम्मी ने। तो ये बेटा आपने लेसन पढ़ना है और उसके बाद ये कुछ हमारे फिलअप्स हैं, ये आपने कंप्लीट करने हैं जो लास्ट पेज पे मैंने क्वेश्चंस करवा दिए और वो आपने ये वाले क्वेश्चन अपनी बुक में करने हैं। I hope आपको लेसन पढ़ने के बाद ये काम करना कोई मुश्किल नहीं है। तो do carefully your Hindi work. Thank you, have a nice day.